जय हिंद दोस्तों, बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी के लिए आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी शेयर करना ना भूलें। आज मैं लेकर आया हूं क्लास ट्वेल्थ Political Science का most VVI short long question answer. बिल्कुल हंड्रेड परसेंट विश्वास के साथ पढ़िए। शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दल बदल से आप क्या समझते हैं? कहता है what do you mean by anti defection. Very important question for your examination. तो साथियों, अगर सिंपल वर्ड में हम लोग बात कर लें कि दल बदल क्या होता है, तो जब किसी दल का कोई भी सदस्य जो होता है चुनाव से पहले या निर्वाचित होने के बाद अपने राजनीतिक दल को छोड़कर दूसरे दल में क्या होता है, जाकर शामिल हो जाता है, तो इसी को कहते हैं हम लोग दल बदल। सिंपल वर्ड में समझिए, इस क्वेश्चन को आपको बोर्ड एग्जामिनेशन दो हज़ार नौ, दो हज़ार दस, दो हज़ार पंद्रह के एग्जामिनेशन में पूछा गया। So very important question for your examination. समझिएगा, दल बदल का सिंपल वर्ड में क्या समझ सकते हैं आप कि जब किसी दल का कोई भी सदस्य हो, दल का कोई भी सदस्य हो, चुनाव से पहले या चुनाव या निर्वाचित होने के बाद अपने राजनीतिक दल को क्या करता है, चेंज कर लेता है, बदल लेता है या छोड़कर दूसरे दल में जाकर शामिल होता हो जाता है, तो उसको हम लोग कहते हैं दल बदल यानी एंटी डिफेक्शन कहते हैं। याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स है। अब दल बदल आप अपनी राजनीतिक इच्छा से भी कर सकते हो, या अगर मान लीजिए पार्टी का कोई मतलब जो मुख है वो आपको क्या करता है, सभी सभी के सामने उपेक्षित करता है, आपको बेइज्जत करता है, तो आप उस उस टाइम में भी दल बदल कर सकते हैं। तो कंडीशन कुछ आते हैं दल बदल करने का, या आप अपनी स्वयं की मर्जी से भी पार्टी को छोड़ सकते हैं, दल का बदल कर सकते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। हुआ भी यूँ, देखिए यहाँ पे क्या कहता है, पहले इसको समझ लेते हैं थोड़ा सा। कहता है कि यदि कोई विधायक या सांसद अपने दल अथवा निर्दलीय मंच का परित्याग कर किसी अन्य दल में जा मिलता है, जैसे आपका बिहार की ही बात कर लें, एग्जाम्पल समझ लीजिए, जीतन राम मांझी का आप एग्जाम्पल ले सकते हो। उन्होंने क्या किया, अपने दल को बदल लिया और एक नया दल भी अपना बना लिया, हम एच ए एम, हाँ, हिंदुस्तान अवाम पार्टी, आप लोग जानते भी हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी टर्म्स आपके ऑब्जेक्टिव के लिए रहेगा। तो नया दल बना लेता है या अथवा निर्दलीय स्थिति अपना लेता है, अपने दल की सदस्यता त्यागे बिना बुनियादी मामलों पर सदन में उसके विरुद्ध मतदान करता है, तो वह दल बदल कहलाता है। अब दल बदल को रोकने का उपाय भी किया गया था हमारे संविधान में। जब संविधान का संशोधन चल रहा था, फिफ्टी टूवां संशोधन यानी बावनवां संशोधन जब चल रहा था, कब हुआ था बावनवां संशोधन? वेरी इंपॉर्टेंट है, बताइएगा सभी लोग कब हुआ था? बिल्कुल जी, उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। ध्यान में रखिएगा उन्नीस सौ पचासी, ये आपके लिए ऑब्जेक्टिव के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो फिर संविधान का बावनवां संशोधन उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। तो इसमें दल बदल को रोकने का बहुत प्रयास किया गया, लेकिन क्या आप लोग जानते हैं, यहाँ तो किसी की पत्नी मतलब अब तो मतलब शादीशुदा लोग भी अपने दल को बदल लेते हैं, मतलब <laughs> समझने का कहने का मतलब हुआ कि अपने पति को भी चेंज कर देते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए बट कर देते हैं। तो आप यहाँ दल बदल यहाँ राजनीतिक पार्टी को रोक सकते हैं क्या? नहीं। तो यह क्या हुआ, हमारा संशोधन था लेकिन यह संशोधन मतलब लागू नहीं हो पाया और यह संविधान संशोधन का मतलब एक तरह से बन गया, नाका, नाकामयाब रह गया। कौन? तो उन्नीस सौ पचासी का जो बावनवां संशोधन में एक प्रयास किया गया था कि जल जो दल बदल है उसको रोका जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और पुनः उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या हुआ था, उन्नीस सौ में संविधान संशोधन द्वारा एक नया कानून लाया गया और जिसके अनुसार कहा गया कि कोई भी जो सदस्य होता है वो दल बदल अगर करता है तो वह सदन की सदस्यता क्या होगा, खो देगा और क्या होगा, राजनीतिक पद के लिए अयोग्य होगा। अध्यक्ष का फैसला इसे इस मामले में अंतिम फैसला माना जाएगा, ऐसा कहा गया था कब, उन्नीस सौ इक्यानवे के संविधान संशोधन में। तो ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन के लिए था कि दल बदल से आप क्या समझते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है द्विराष्ट्र सिद्धांत क्या है। चलिए अब द्विराष्ट्र सिद्धांत की बात आ गई। भैया बंटवारा हर लोग चाहता है, हर लोग चाहता है कि बंटवारा हो जाए। आजकल का तो ये परंपरा बन चुका है कि लोग बंटवारा मतलब हर घर में बंटवारे की भावना उत्पन्न हो चुकी है। और ऐसा ही गिना चुना कोई घर होगा जहाँ पे बंटवारा नहीं हुआ होगा। तो इस क्वेश्चन को भी आपके बोर्ड एग्जामिनेशन 2012 ने पूछ दिया है, 2017 में भी पूछा गया है। सो वेरी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा समझिएगा कंसेप्ट के साथ। पहले तो हम लोग सिंपल वे में, सिंपल वे में समझते हैं कि द्विराष्ट्र सिद्धांत क्या होता है, बेसिक तौर पर समझते हैं। देखिए हुआ क्या, आप जानते हो कि चौदह और पंद्रह अगस्त यानी चौदह अगस्त की मध्यरात्रि को अपना देश आजाद हुआ था भारत, लेकिन ऐसा नहीं है। आप समझिए चौदह और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को एक नहीं बल्कि दो राष्ट्र क्या हुए थे, आजाद हुए थे, अस्तित्व में आए थे। कौन कौन, तो भारत और पाकिस्तान। बिल्कुल ये बात को ध्यान में रखिएगा, आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। यानी कहने का मतलब हुआ कि चौदह से पंद्रह अगस्त की रात्रि को उन्नीस सौ सैंतालीस में एक राष्ट्र नहीं बल्कि दो राष्ट्र आपके अस्तित्व में आए थे। कौन कौन, तो भारत और पाकिस्तान भी आए थे, ध्यान में रखिएगा। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि विभाजन के कारण हुआ। अब ब्रिटिश इंडिया क्या हुआ, ब्रिटिश इंडिया जो था पहले हम लोग ब्रिटिश इंडिया के नाम से जाना जाता था, ध्यान में रखिएगा, ब्रिटिश का इंडिया था ये पहले उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले। लेकिन इसको क्या किया गया, जब जैसे ही चौदह से पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की रात्रि में आज़ादी हम लोग को मिली तो इसे भारत और पाकिस्तान के रूप, रूप में बांट दिया गया। ध्यान में रखिएगा, बांट दिया गया। और मुस्लिम लीग ने, मुस्लिम लीग की स्थापना हुई और मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग की स्थापना तो पहले ही हुई थी, लेकिन मुस्लिम लीग ने क्या किया कि अपने लिए एक अलग राष्ट्र यानी अपने अलग देश की मांग करने लगा। बोला कि हमें भी एक अलग राष्ट्र दीजिए, अलग देश दीजिए, पाकिस्तान को बनाइए। बिल्कुल अलग राष्ट्र अलग देश कहने का मतलब यहाँ पाकिस्तान से है, तो द्विराष्ट्र सिद्धांत यही है, आप समझिएगा। तो पाकिस्तान की मांग करने लगा था कौन, तो मुस्लिम लीग, ध्यान रखेंगे। और कांग्रेस ने क्या किया कि द्विराष्ट्र सिद्धांत का बहुत जोर शोर से विरोध किया। ये आपके नाम अब्दुल गफ्फार खां का नाम भी सुने होंगे, ये पश्चिमी, पश्चिमी सीमांतर से मतलब ये जुड़े हुए थे, इन्होंने भी बहुत जोर शोर से विरोध किया था। किसका, तो द्विराष्ट्र सिद्धांत का। लेकिन क्या कहा जाए, उन्नीस सौ चा-, उन्नीस सौ चालीस के दशक में ये मतलब इनका, इनका जो होने वाला था ये कुछ नहीं हो पाया। उन्नीस सौ चालीस का दशक ही कहेंगे ना, उन्नीस सौ सैंतालीस उन्नीस सौ पचास के बीच को। तो फैसला हुआ कि अब तक जिस भूभाग को इंडिया कहा जाता था, फैसला अब कर दिया गया। तो जिस भूभाग को क्या कहा जाता था, इंडिया कहा जाता था। समझिएगा मैं कंसेप्ट क्यों दे रहा हूँ, ताकि देखिए होगा क्या, आप एग्जामिनेशन में इतने टर्म्स को याद भी नहीं रख पाओगे, ठीक। तो आप अगर बातों को समझ कर रखिएगा तो आप कुछ भी अपने मन से बनाकर लिख दीजिएगा, मार्क्स हंड्रेड में हंड्रेड यानी फुल में फुल मिलेगा।
तो कहता है कि फैसला हुआ कि अब तक जिस भूभाग को इंडिया कहा जाता था, इंडिया के नाम से जाना जाता था, उसे अब भारत और पाकिस्तान का नाम दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर बात नहीं समझी, बात तो और बढ़ चुकी थी। भारत पाकिस्तान नाम कैसे रख दीजिएगा, भारत पाकिस्तान तो हो गया नाम, लेकिन अब वहाँ रहेगा कौन, ये बात था कि किनको भारत में रखा जाए भाई और किनको पाकिस्तान में रखा जाए। तो बहुत यहाँ पे ये सब गंभीर समस्याएं उत्पन्न हुई थी। तो फिर क्या किया गया, निर्णय लिया गया था। तो मतलब आसान तो नहीं था, मतलब भारत पाकिस्तान नाम लेना तो आसान था कि भारत और पाकिस्तान के बीच में बांट दीजिए, लेकिन अब कहा गया कि मुस्लिम लीग ने क्या किया था, मुसलमानों के लिए अलग अलग राष्ट्र का मांग किया था। तो पाकिस्तान के अब क्या हुआ था, भारत में आज़ादी हुआ था, तो इंडिया के लोग जब ब्रिटिश काल से ही इंडिया में रहते थे तो हुआ क्या ना कि मतलब जितने भी मुसलमान थे वो एक साइड नहीं रहते थे, मतलब कोई ऐसा रहता ना कि हाँ जैसे मान लीजिए पटना है और आरा है, तो आरा में केवल मुसलमान है तो उसको पाकिस्तान का नाम दे देंगे, पटना है तो उसको हिंदुस्तान का नाम दे देंगे। तो ऐसा नहीं था। हुआ क्या वहाँ पर ना, समझने के लिए बता रहा हूँ, समझिए कंसेप्ट को। हुआ क्या कि अलग अलग मतलब मुसलमान भी रहते थे तो घनी आबादी में सभी जगह क्या होते थे, सघन मतलब विरल जनसंख्या में और सघन जनसंख्या में लोग थे, मुसलमान की जनसंख्या जो थी। तो वहाँ पर ये सब मतलब उत्पन्न होने लगी समस्याएं। और यही बात ब्रिटिश इंडिया में कोई भी इलाका ऐसा नहीं था जहाँ के मुसलमान बहुसंख्य हो, ऐसे केवल दो ही इलाके थे, जो आपका एक इलाका था पश्चिम का, पश्चिमी भारत का एक इलाका था और एक था पूर्वी भारत का। अब इसमें भी एक बंधन आ गया, एक पश्चिमी और एक पूर्वी, दोनों को एक तरफ कैसे लाया जाए, पश्चिमी भारत के इलाके को एक तरफ और पूर्वी भारत के इलाके को एक तरफ कैसे लाया। तो क्या कहा गया, कहा गया कि दो नाम रखिए, दो देश बनाइए, पाकिस्तान का एक पूर्वी पाकिस्तान बनाइए और एक पश्चिमी पाकिस्तान बनाइए। और वहीं के थे पश्चिमी पाकिस्तान के आपके खान अब्दुल गफ्फार खान, मतलब पश्चिमी पाकिस्तान के उस समय तो थे नहीं, मतलब पश्चिमी पाकिस्तान के सीमांतर से वो मौजूद करते, जैसे आप सीमांत गांधी के नाम से भी जानते हो, वो निर्विवाद नेता थे। निर्विवाद नेता कहने का मतलब उनकी प्रसिद्धि जो थी सीमांत के रूप में थी, ध्यान रखिएगा। और ये द्विराष्ट्र सिद्धांत के बिल्कुल खिलाफ थे। तो कभी-कभी आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि सीमांत गांधी किस सिद्धांत के खिलाफ थे, तो आप लोग बताइएगा कि द्विराष्ट्र सिद्धांत के खिलाफ थे, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो यहाँ पर क्या कहता है दोस्तों कि द्विराष्ट्र सिद्धांत दो समुदायों के लिए अलग अलग राष्ट्र बनाने को कहते हैं, बिल्कुल हिंदू और मुसलमानों के लिए बनाया गया था। द्विराष्ट्र सिद्धांत के आधार पर मोहम्मद अली जिन्ना का नाम याद रखिएगा, आधार पर भारत के दो खेमों में विभक्त कर दिया गया, भारत और पाकिस्तान। जहां मुस्लिम लीग ने समर्थन किया वहां कांग्रेस ने इसका विरोध किया। कांग्रेस मुस्लिम लीग की बात को स्वीकार करने के लिए बाध्य होना पड़ा। आखिरकार कांग्रेस को हार माननी पड़ी। वो बहरहाल क्या हुआ, 1940 के दशक में दो राष्ट्र का क्या हुआ, तो निर्माण हुआ ही हुआ। ध्यान रखेंगे साथियों, वीडियो समझ में आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देंगे सभी लोग, वीडियो समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दिए सभी लोग। क्वेश्चन थर्ड कहता है हमारा, योजना अवकाश का क्या अर्थ है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अजी देखिए इसका समझ जो है ना पंचवर्षीय योजना से, पंचवर्षीय योजना के बीच में कुछ गैपिंग आई थी, गैपिंग आई थी तो उसी को योजना अवकाश कहा गया। अवकाश मतलब छुट्टी होता है और पंचवर्षीय योजना की छुट्टी को ही कहा जाता है योजना अवकाश। इस टर्म्स को आप समझिएगा। योजना अवकाश कहने का मतलब कि पंचवर्षीय योजनाओं की छुट्टी, बीच बीच में जब जब छुट्टी हुई उसी को योजना अवकाश का नाम दिया गया। कहता है कि तीसरी पंचवर्षीय योजना लागू हुई थी उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ, पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ पचपन, ध्यान में रखेंगे उन्नीस सौ इक्यावन से कितना पाँच साल, उन्नीस सौ छप्पन चलेगा ना, पाँच पाँच साल के लिए रहता था पंचवर्षीय योजना।
तो तीसरी पंचवर्षीय योजना 1961 से 1966 के बाद क्रम में व्यवधान पड़ गया। क्या व्यवधान पड़ गया? व्यवधान करने का मतलब बाधा आ गया। क्या बाधा आ गया? इसके चलते एक वर्षीय योजनाएं बनी, जिन्होंने उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ चला, उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ, उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर और उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक चली। और चौथी पंचवर्षीय योजना फिर चली थी कब? उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर। तो कहता है कि इसी तीनों वर्षों की अवधि में तीन वार्षिक योजनाएं आई, इसी वजह से पंचवर्षीय योजना की क्रम टूट गया। इसी योजना को योजना अवकाश का नाम दिया गया है। यानी आप सिंपल में कहिएगा कि पंचवर्षीय योजनाओं के बीच में छुट्टी हुई थी, उसी को कहते हैं योजना अवकाश, यानी योजना की छुट्टी। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आज आप लोगों को करा रहा हूं। बिल्कुल सभी क्वेश्चन को देखिएगा और आपके दोस्त होंगे तो प्लीज शेयर कर दिया, क्योंकि यही सब क्वेश्चन आएगा एग्जामिनेशन में, हंड्रेड परसेंट कंफर्म है, यही सब क्वेश्चन आएगा। अगर आपको लग रहा है कि ये सब क्वेश्चन नहीं है तो वीडियो को मत देखिए, वीडियो को मत देखिए। जिनको लग रहा है कि ये सब क्वेश्चन आएगा वही लोग वीडियो को देखेंगे केवल। क्वेश्चन फोर का था हमारा, गुटनिरपेक्ष की नीति का क्या अर्थ है? गुटनिरपेक्ष की नीति का क्या अर्थ है, यानी कहने का मतलब what do you mean by non alignment, यानी नॉन अलाइजमेंट मीनिंग को आप क्या समझते हैं। सिंपल वे में मैं आपको समझा दे रहा हूं क्योंकि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चंस। हर साल मैंने देखा है आपके एग्जामिनेशन में, in the objective also in subjective, so very very important है। गुटनिरपेक्षता का अर्थ होता है कि किसी भी गुट में शामिल न होना, मतलब कोई भी गुट में शामिल नहीं होइए, या गुट या राष्ट्र के कार्य की सराहना या निंदा कुछ भी करना है आपको आंख बंद करके नहीं करना है, बिना सोचे समझे नहीं करना है। वास्तव में क्या होता है, गुटनिरपेक्ष नीति जो होता है वो क्या होता है, एक राष्ट्र को मतलब अपने लिए एक स्वतंत्र विदेशी नीति का निर्धारण करता है, उसी को कहा जाता है गुटनिरपेक्ष नीति। मतलब बिना बोले बिना सोचे समझे ना तो बोलना है, किसी भी गुट में शामिल नहीं होना है, ऐसे ही रहना। जैसे अपना देश भारत, थोड़ा सा याद रखिएगा, अपना देश भारत भी क्या था, गुटनिरपेक्ष का। वह राष्ट्र क्या होता है, अच्छाई या बुराई, उचित या अनुचित का निर्णय स्वविवेक से करता है, अपने आप से करता है, अपने राष्ट्र की अच्छाई या बुराई या किसी भी राष्ट्र की अच्छाई या बुराई अपने विवेक से करता है। ठीक है, और दूसरे विश्व युद्ध के बाद क्या हुआ था, विश्व युद्ध जो दूसरा विश्व युद्ध खत्म हुआ तो जितने भी विश्व के देश थे वो दो गुटों में विभाजित हो गए थे। मतलब जितने नहीं, सभी मन, सभी नहीं कहिए, मतलब कुछ क्या हुए पश्चात विश्व, पश्चात विश्व कहने मतलब जो पिछले विश्व के जो गुट थे वो दो दो गुटों में क्या हो गए थे, विभाजित हो गए। वो दो गुटों का नाम था आपका, ध्यान रखिएगा, एक था पश्चिमी देशों का गुट था और दूसरा था साम्यवादी देशों का। और दोनों महाशक्तियों ने क्या किया कि भारत को अपनी ओर मिलाने का, मतलब अपने पीछे लगाने का काफ़ी प्रयास किया, परंतु भारत क्या था, भारत समझिएगा, भारत क्या था, तो भारत मतलब सैनिक गुटों से अलग रहने का निश्चय किया था। इसी कारण से भारत जो होता है वो गुटनिरपेक्ष राज्य कहलाता है। और यहाँ पर कहता है क्वेश्चन हमारा कि गुटनिरपेक्ष नीति का क्या अर्थ है, समझिएगा सभी लोग, इंपॉर्टेंट है बहुत। तो देखिए गुटनिरपेक्ष नीति का क्या अर्थ है दोस्तों, तो कहता है गुटनिरपेक्षता की नीति का अर्थ द्वितीय विश्व युद्ध के बाद एशिया व अफ्रीका के नौ स्वतंत्र राष्ट्रों के द्वारा दोनों महाशक्तियों संयुक्त राज्य अमेरिका एवं सोवियत संघ के सैनिकों के गुटों में शामिल न होकर युद्ध अथवा शीत युद्ध की निंदा करना अथवा तथा अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा का सहयोग में योगदान देना, इसी को कहा जाता था गुटनिरपेक्ष। मान शामिल मत होइए, लेकिन आपको जो करना है वो कीजिए। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन के लिए। अब आपके एग्जामिनेशन में दो बोर्ड, बिहार बोर्ड के एग्जामिनेशन में इस क्वेश्चन को पूछा गया, थोड़ा ध्यान दीजिएगा ये वाला में। गुटनिरपेक्षता पर ही पूछा गया था कि गुटनिरपेक्षता नीति क्यों अपनाई गई, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मतलब गुटनिरपेक्षता नीति अपनाने से भारत क्या हुआ था, भारत तो आज़ाद ही हुआ था, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में इसकी आज़ादी हुई थी। तो हमारे यहाँ जो लोग थे उनको मतलब उनकी प्रगति को भी ध्यान देना था और लाभ हानि को भी समझना था, जिसके कारण हमारे यहाँ गुटनिरपेक्षता नीति को अपनाई गई थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है क्वेश्चन फाइव देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दस क्वेश्चन कराने वाला हूँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। फाइव कहता है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन के पक्ष व विपक्ष में तर्क दीजिए। क्या थी नर्मदा बचाओ आंदोलन, ध्यान रखिएगा दोस्तों। कहता है कि सरदार सरोवर व नर्मदा बांधों के आंदोलन के पक्ष में भी देना है और विपक्ष में भी तर्क देना है। टू मार्क्स का क्वेश्चन होता है और मैं आपको जितने भी कंसेप्ट बता रहा हूं, अगर आपके फाइव मार्क्स में भी आ जाए तो आप उतना टर्म्स को लिख दीजिएगा, आपका हंड्रेड परसेंट मार्क्स मिलेंगे। तो ध्यान देखिए, सरदार सरोवर व नर्मदा बांधों पर बनने से गुजरात व मध्य प्रदेश को पानी एवं बिजली की सुविधाएं मिल सकेगी। यह बहुउद्देशीय योजनाएं कल्याण, जन कल्याण लक्ष्य को पूरा करेगी। बिल्कुल, पानी अगर नर्मदा बचाओ आंदोलन अगर पानी का रहेगा तो हम लोग का जीवन का क्या होगा, पानी से हम लोग को जीवन ही ना बचेगा। किसानों को सिंचाई के लिए पानी मिलेगा, लोगों को बिजली उपलब्ध हो सकेगी। लेकिन क्या होता है, कहीं पे भी डैम बनाइए, कुछ भी बनाइए, तो वहाँ का जो जगह होता है, लोग क्या होते हैं, विस्थापित कर जाते हैं, वहाँ के लोगों को हटाना पड़ जाता है। कहने का मतलब हो गया कि इन योजनाओं को क्रियान्वयन होने के से क्या हो गया, लोगों की ज़मीनें ली जाएंगी तथा बसे हुए लोग विस्थापित हो जाएंगे। यह भी आशंका है कि बहुत ऊंचे बांध के अनायास टूट जाने से बहुत सा भाग जलमग्न हो जाएगा। अगर डैम का भाग टूटा तो मतलब बहुत जलमग्न हो जाएगा। तो यही कुछ खामियाँ होती हैं, तो कुछ उसके पक्ष होते हैं तो कुछ विपक्ष होते हैं, मेरिट होता है, कुछ डिमेरिट होता है, कुछ एडवांटेज होते हैं, कुछ डिसएडवांटेज होते हैं। तो आपको बताने हैं ये सभी टर्म्स को कि उम्मीद करता हूं क्लियर होगा दोस्तों। इसका पीडीएफ आप टेलीग्राम से ले लीजिएगा, मैं अभी डाल दूंगा टेलीग्राम पे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है क्वेश्चन सिक्स, सामूहिक आत्मनिर्भरता व दक्षिण दक्षिण सहयोग का क्या अर्थ है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, थोड़ा ध्यान रखेंगे सभी लोग। जी फिफ जी सिक्सटीन का नाम, जी सॉरी जी फिफ्टीन का नाम सुने हैं सभी लोग, तो वहीं से इस क्वेश्चन को कहा जा रहा है, ठीक है, समझिए। कहता है कि सामूहिक आत्मनिर्भरता वो दक्षिण दक्षिण सहयोग का क्या अर्थ है, समझते हैं। देखिए जी फिफ्टीन के देशों का नाम आप पहले ध्यान में रखिएगा, कौन कौन से देश हैं आपके, अल्जीरिया, अर्जेंटीना, ब्राजील, चिली, मिस्र, मिस्र आपका है, Bharat, Indonesia, Iran, Jamaica, Kenya, Malaysia, Mexico, Nigeria, Senegal, सेने, सेनेगल भी है ना आपका, श्रीलंका, वेनेजुएला और आपका ये जिम्बाब्वे आप कहते हैं, जिम्बाब्वे हरारे, तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। तो कहता है यहाँ पे 1960 के बाद उत्तर दक्षिण संवाद चल पड़ा, लेकिन पाश्चात्य विकसित देशों के लिए विरोधी रुख के कारण उसे सफलता न मिल सकी। अतः 1980 के बाद विकासशील देशों ने यह अभियान चलाया कि वे परस्पर सहायता व सहयोग से अपना विकास करें। इसलिए 15 विकसित देशों का गुट जी फिफ्टीन बना। भारत ने भी इस देश का अग्रणी भूमिका निभाई। तो ध्यान रखिएगा, सामूहिक आत्मनिर्भरता व दक्षिण दक्षिण सहयोग का क्या अर्थ है, तो जी फिफ्टीन से है।
हाँ, यहाँ पर इस क्वेश्चन को इतने बच्चों को कंफ्यूजन होता है सब्जेक्टिव से लेकर ऑब्जेक्टिव में कि यूरोपीय संघ की स्थापना कब की गई। आज कसम खा लीजिए कि आज के बाद कभी आपको दिक्कत नहीं होगा। ध्यान रखिएगा, यूरोपीय संघ की स्थापना जो आपकी हुई थी उन्नीस सौ बानवे में, तो यूरोपीय संघ के बारे में यहाँ मैं आपको बता दूंगा। और यूरोपीय आर्थिक समुदाय की अगर बात कर लें तो उसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्तावन में। तो सबसे पहले हम लोग उन्नीस सौ सत्तावन वाले जो यूरोपीय आर्थिक समुदाय की है उसकी ही चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि ताकि आप क्लियर हो जाओ अच्छे से। देखिए, यूरोपीय आर्थिक समुदाय क्या कहता है। यूरोपीय आर्थिक जो होता है ईईसी, जिसे आप यूरोपियन इकोनॉमिक कमेटी भी कहते हो, तो ध्यान में रखिएगा उन्नीस सौ सत्तावन में क्या हुआ था, यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना की गई थी। उन्नीस सॉरी उन्नीस सौ सत्तावन में ऐसे लिखा था उन्नीस सौ सत्तावन, तो मिस्टेक कभी कभी हो जाती है, थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो उन्नीस सौ सत्तावन में यूरोपीय आर्थिक समुदाय की और यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ बानवे में। कसम खाइए इस बात को याद रखिएगा या नहीं, दिक्कत नहीं होना है, कसम खाइए सभी लोग। चलिए वेरी गुड। तो यहाँ पर कहता है कि यूरोपीय आर्थिक संघ जो होता है शीत युद्ध के दौरान हुए सभी समुदायों का जो सबसे अधिक प्रभावशाली समुदाय था, इसे यूरोपीय सामान्य बाजार भी कहा जा, कहा जाता था। और इसमें क्या होते थे आपके, ये मैं यूरोपीय आर्थिक समुदाय की बात कर रहा हूँ, यूरोपीय आर्थिक समुदाय की टर्म्स यहाँ, क्योंकि संघ के बारे में तो मैं बताऊंगा ही, पहले आर्थिक समुदाय की बात कर लें। तो देखिए, आर्थिक समुदाय में आपका क्या हुआ कि यहाँ पर इसका स्थापना क्यों किया गया था, स्थापना इसलिए किया गया था कि जितने भी वहाँ पर संगठन का निर्माण होता था, कोयला का निर्माण हो गया, स्टील का निर्माण हो गया, स्टील का निर्माण हो गया, तो ये सब मतलब इसी संगठन में जुड़ने के लिए यूरोपीय आर्थिक समुदाय का निर्माण हुआ था। हुआ क्या कि इस समुदाय में पाँच वर्ष जो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन इसके पहले जो था ना, उसके पचास प्रतिशत ज़्यादा वृद्धि हो गया जब यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना हुई उन्नीस सौ सत्तावन में, तो इन कोयला निर्माण में, स्टील निर्माण में पचास प्रतिशत अधिक वृद्धि हुआ, जिसके कारण अब क्या कहने लगा, इधर से समझिएगा, इधर से क्या कहने लगा, यूरोपीय संघ की स्थापना तो हो गई थी कब, उन्नीस सौ सत्तावन में। और फिर उसके बाद इधर से आया कौन आपका, यूनान आ रहा है, यूनान आया, पहले तो आया ये, ये मतलब ये डेनमार्क, डेनमार्क आया, ध्यान रखिएगा डेनमार्क आया था। डेनमार्क बोला कि अरे भैया ये लोग यूरोपीय संघ की स्थापना किए हैं, मतलब ये मतलब अपने आप को प्रभावशाली बनाने के लिए किए हैं, तो हम भी क्यों ना शामिल हो जाएं। डेनमार्क आया, फिर उसके बाद लगले आयरलैंड आया, ब्रिटेन भी आ गया, तीनों मिल के साथ एक के बारी कब किया, तो जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर में यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मतलब एक मतलब सदस्य बन गया। कब, कौन कौन, याद रखिएगा उन्नीस सौ तिहत्तर में कौन कौन, तो उन्नीस सौ तिहत्तर में डेनमार्क, आयरलैंड और ब्रिटेन क्या किया कि जनवरी के उन्नीस सौ तिहत्तर में यूरोपीय आर्थिक समुदाय के क्या किया, यूरोपीय आर्थिक समुदाय में शामिल हो गया। अब यूनान देखा कि अरे ये सब उन्नीस सौ तिहत्तर में शामिल हुआ, तो यूनानो सोचते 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 उसका भी समय बीत रहा था बीत रहा था, सोचते सोचते क्या किया कि देखा कि अरे भाई गजब का चल रहा है आर्थिक समुदाय, तो ये लोग का बहुत विकसित हो रहा है जल्दी जल्दी। तो जनवरी के उन्नीस सौ इक्यासी में ठंडा का दिन रहवे करता है, उन्नीस सौ में ये भी कंबल उम्बल लेकर आ गया और बोला कि हमको भी जोड़ लीजिए, आर्थिक समुदाय के सदस्य बना लीजिए। तो यूनान भी आपका उन्नीस सौ इक्यासी में आर्थिक समुदाय का क्या बन गया, सदस्य बन गया था। और फिर देखा ना, अब देखा कि अब स्पेन और पुर्तगाल सब देख रहा था, बोला कि ये क्या हो रहा है, सब लोग तो आर्थिक समुदाय में जुड़ रहे हैं। तो उन्नीस सौ छियासी में ये लोग भी भागले भागले दौड़ते दौड़ते आए और उन्नीस सौ छियासी में क्या किए तो आर्थिक समुदाय में जुड़ गए। तो ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कब कौन देश जुड़ा आर्थिक समुदाय में, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रखता है और इसी टर्म्स में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। और उन्नीस सौ तिहत्तर में तो ब्रिटेन के बारे में मैंने बताया है कि उन्नीस सौ तिहत्तर में ब्रिटेन क्या हो गया था, शामिल हो गया था। और ब्रिटेन जो होता है बहुत, उनका तो नाम ही मत कीजिए, ब्रिटेन का तो हम लोग को ऐसे चलता है, दुश्मनी चलता है। <laughs> तो यहाँ पर क्या कहता है, अब हम लोग कुछ टर्म्स यूरोपीय संघ के बारे में जान लेते हैं। यूरोपीय संघ क्या है दोस्तों? यूरोपीय संघ की स्थापना सबसे पहले बात कर लिया तो उन्नीस सौ बानवे में हुई थी, ध्यान में रखिएगा। कहता है यहाँ पे कि यूरोपीय संघ की स्थापना क्यों की गई, तो यूरोप के पहले बताइए किसी भी संघ की स्थापना क्यों की जाती है, हम लोग संघ क्यों बनाते जाते हैं, बरियार होने के लिए, मजबूत होने के लिए, तो वही बात है। यूरोपीय संघ की स्थापना द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात ध्वस्त हो चुके यूरोप के पुनर्निर्माण के लिए यूरोपीय देशों को एक दूसरे के सहयोग करने की नीति का परिणाम था। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अधिकांश यूरोपीय देश इस सत्य को जान चुके थे कि यदि वे एक दूसरे के सहयोग व समर्थन की नीति अपनाएंगे तो वे तेजी से विकास करेंगे। अतः यूरोपीय संघ के यूरोप के पुनः पुनः जो हो गया उत्थान के लिए यूरोपीय देशों का पारस्परिक सहयोग का नीति का नतीजा था। यानी अपने आप को बरियार करने के लिए, स्ट्रॉन्ग करने के लिए यूरोपीय संघ की स्थापना की गई थी। ध्यान रखिएगा द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन करता है क्वेश्चन नंबर एट। हाँ, थोड़ा सा इसके बारे में भी एक क्वेश्चन मैंने ऑब्जेक्टिव में देखा था, क्लियर कर ही लेता हूँ, याद आ जाता है तो क्लियर करते चलता हूँ सभी का। अगर याद मुझे कोई भी क्वेश्चन आ जाता है मैं क्लियर करता हूँ, ऐसा नहीं है केवल मैं कंसेप्ट वाले क्वेश्चंस को ही बताता हूँ। देखिए यूरोपीय संघ के झंडे के बारे में आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में एक क्वेश्चन आया था, यूरोपीय संघ के झंडे में बारह सितारे होते हैं। जो ये झंडा होता है यहाँ का ना, सोने का रंग होता है, सितारों का घिरा होता है और यूरोप के लोगों का एकता और मिलाप का ये प्रतीक होता है। और इसमें कितने होते हैं, बारह सितारे होते हैं। ध्यान में रखिएगा बारह संख्या क्यों, क्योंकि वहाँ के लिए एकता का प्रतीक है, मतलब उन लोगों का एक लक लकी लकी नंबर है। लकी नंबर कैसे हम लोग का लकी नंबर रहता है, जतरा बनाने वाला नंबर रहता है, तो उसी तरह से उन लोगों का लकी नंबर क्या है, तो बारह है। तो ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट था। वीडियो समझ में आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, वीडियो समझ में आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन करता है नई विश्व व्यवस्था क्या है। तो सिंपल सा टर्म्स है, world order, new world order क्या है, तो ध्यान में रखिएगा, ये तो यहीं से आप समझ जाइएगा, इसमें कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। नई विश्व व्यवस्था सोवियत संघ के विघटन के बाद अमेरिका एकमात्र महाशक्ति के रूप में विश्व पटल और शक्तिशाली रूप में अवतरित हुआ और धीरे धीरे विश्व व्यवस्था पर उसका वर्चस्व स्थापित हो गया। उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत पतन के बाद बढ़ता हुआ अमेरिकी वर्चस्व जिस व्यवस्था की पुष्टि करता है उसे ही नई विश्व व्यवस्था के नाम से जाना जाता है। तो ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, नई विश्व व्यवस्था क्या है, तो नई विश्व व्यवस्था कहने का मतलब कि सोवियत संघ के पतन के बाद बढ़ता हुआ अमेरिकी वर्चस्व को पुष्टि करने के लिए जो किया जाता है उसी को कहते हैं नई विश्व व्यवस्था के नाम से जाना जाता है। इस टर्म्स को याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जितने भी दस क्वेश्चन मैं आज करा रहा हूँ वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे एक घंटे बाद, एक घंटे बाद नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है क्वेश्चन नंबर नाइन, कि अमेरिकी वर्चस्व की सैन्य शक्ति के रूप में व्याख्या कीजिए। अब अमेरिका वर्चस्व का क्या सैन्य शक्ति था, हम लोग शुरू से जानते हैं कि अमेरिका क्या है, महाशक्ति है, यानी कि आज एकमात्र महाशक्ति अमेरिका है। उसके पास विशाल थल सेना है, जल सेना है, वायु सेना है, हर प्रकार के परमाणु परंपरागत हथियार हैं। विश्व के सभी देशों पर उसका वर्चस्व स्थापित हो गया है। अफगानिस्तान की बात करें, इराक पर आक्रमण करके वहां अपने विरोधियों तालिबान एवं सद्दाम हुसैन का शासन मिटा देना इसकी अद्वितीय सैन्य शक्ति का प्रदर्शन हो चुका है। तो यानी अमेरिका का वर्चस्व क्या है, बहुत ज़्यादा हो चुका है। अमेरिका बहुत ही महाशक्तिशाली देश बन चुका है दोस्तों। यहाँ पर इसके पास क्या है, जल सेना, थल सेना प्रचुर मात्रा में है, बहुत मात्रा में है। तो ये सब टर्म्स आप लिखिएगा। लास्ट क्वेश्चन कहता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस वीडियो का, कि वैश्वीकरण में प्रौद्योगिकी का क्या योगदान है। अब वैश्वीकरण जो होता है, ग्लोबलाइजेशन से क्या समझते हो? ग्लोबलाइजेशन करने का मतलब एक दूसरे से दूसरे देशों का व्यापार। अब जो यहाँ पर प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी की बात करें तो सभी जो पूरे पूरे जितने भी गांव थे उनको तो देश बना दिया है ये वैश्वीकरण। हालांकि वैश्वीकरण का जो उल्टा भी मत देने वाले बहुत से लोग हैं, कहते हैं कि वैश्वीकरण से बहुत से लोग रोजगार बेरोजगार भी हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पर हम लोग को बताना है कि वैश्वीकरण में प्रौद्योगिकी का योग क्या योगदान है, टेक्नोलॉजी का क्या योगदान है। समझेंगे, वैश्वीकरण में प्रौद्योगिकी का महत्वपूर्ण योगदान है। प्रौद्योगिकी ने उत्पादन, यातायात, संचार के साधनों में ऐसी वृद्धि की है कि सारी दुनिया एक गाँव में तब्दील हो गई है। बिल्कुल सारी दुनिया एक गाँव में तब्दील हो गई है। प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजी करने का मतलब अरे गाड़ी का साधन हो गया, ट्रांसपोर्ट का साधन हो गया, मोबाइल का साधन हो गया, कंप्यूटर का साधन हो गया, लैपटॉप का साधन हो गया, यूट्यूब का साधन हो गया। तो बहुत ही यहाँ पर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। लोगों, वस्तुओं तथा पूंजी की सारी दुनिया में प्रवाह हो रहा है, राज्यों के बीच अंतःक्रिया का अंतर्निर्भरता तेजी से बढ़ रहा है, तो इसे कहते हैं वैश्वीकरण। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ग्लोबलाइजेशन का भी ये टर्म समझ में आया होगा। देखिए दस ही क्वेश्चन थे, नीचे क्वेश्चंस नहीं है तो ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे फिर से दस नए क्वेश्चन के साथ, क्योंकि इस बार आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन की संख्या बढ़ा दी गई है, इसलिए आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा। वही क्वेश्चंस मैं पढ़ाऊंगा जो आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा। द्विराष्ट्र के बारे में ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दल बदल से आप क्या समझते हैं, ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि आप हल्के में लीजिएगा। देखिए क्वेश्चन थर्ड भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। योजना अवकाश का क्या अर्थ है। अगर आपको वीडियो में किसी भी टर्म्स का समझ में ना आए तो आप नीचे कमेंट में कमेंट करके बताइएगा, नेक्स्ट वीडियो में मैं क्लियर कर दूंगा, पक्का क्लियर करूंगा, कसम से क्लियर करूंगा, बस आप लोग बता दीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में बहुत कम समय बचा है, इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Take care all of you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।